ओम शांति। 10 अक्टूबर 2021 की अव्यक्त मुरली से Homework. आज की अव्यक्त मुरली है सफलता का चुंबक, मिलन और मोल्ड होना। तो आज बाबा को पिता के संबंध से याद करते हुए पिता के संस्कारों को अपना संस्कार बनाएंगे। तो हर संकल्प, हर संस्कार बाबा के संस्कार से मैच करते हुए हर कर्म करेंगे तो बाबा का रूहानी स्नेह भी अनुभव करेंगे, उस रूहानी स्नेह को दूसरों को भी अनुभव कराएंगे। तो Aaj ki Murli से हम Homework लेंगे कि मेरे अंदर दूसरों के साथ स्वभाव संस्कार मिलाने के संस्कार कितने हैं और मुझे कहाँ-कहाँ अपनी विशेषताओं को और बढ़ाना है। क्योंकि संगठन में सेवा करनी हो या घर परिवार में रहना हो तो हमारे विचार और हमारे संस्कार अगर मिल, मेल खाते हैं तब हम सफलता प्राप्त करते हैं और सहयोग भी प्राप्त करते हैं। तो Aaj ki Murli में बाबा ने कहा कोई भी बड़ा कार्य हो तो उसमें सफलता का आधार है कि हर बोल आपका दूसरों को हिम्मत और उमंग उत्साह दिलाने वाला हो। सफलता प्राप्त करने के लिए स्व स्नेह की शक्ति, सरब की श-, सरब के सहयोग की शक्ति और सरब के शुद्ध शुद्ध वाइब्रेशंस अगर होंगे तो सफलता होगी। अगर स्नेह की शक्ति, सहयोग की शक्ति और शुद्ध वाइब्रेशन नहीं है तो सफलता नहीं हो सकती। तो सफलता प्राप्त करने के लिए स्व का, सरब का, विश्व का सहयोग भी चाहिए। तो इस सहयोग को ही मिलन और मोल्ड होना अर्थात मुड़ना, तो संकल्प में, संस्कारों में मिलना और मुड़ना, इसके लिए चाहिए चैरिटी बिगिंस एट होम। तो आज हम अपने संकल्पों को, अपने संस्कारों को चेक करेंगे। क्या मेरे संकल्प में शुद्ध स्नेह है, सच्चा स्नेह है, दिल का स्नेह है, निस्वार्थ स्नेह है? मेरा हर संकल्प सहानुभूति देने वाला है, मेरा हर संकल्प रहम दिल वाला है, मेरे संकल्प में दातापन कहाँ तक है? अगर ये मेरी नेचुरल नेचर हो जाती है संकल्पों में, तो इस नेचर के आधार पर ही संस्कार मिलन, विचार मिलन स्नेह मिलन और सहयोग हो का मिलन हो सकता है। तो इसी संस्कार के आधार पर, इसी संकल्प के आधार पर हम सफलता के रूहानी चुंबक बन सकते हैं, जिसको बोला बाबा ने मिलना और मुड़ना, मुड़ना अर्थात मोल्ड होना। तो अपने इन संस्कारों को, इन संकल्पों को आज हम चेक करेंगे, मैंने कहाँ तक धारण किए हैं। तो कोई भी बड़ा कार्य होगा तो हमारे शुद्ध वाइब्रेशंस, बाप समान वाइब्रेशंस उस कार्य में सफलता दिलाएंगे और विजय निश्चित है। इस दृढ़ संकल्प से हम आगे बढ़ते जाएंगे। तो अर्थात कोई भी कार्य में, चाहे घर में, चाहे संस्था की सेवा में, हम अपने संस्कार और संकल्प को मिला करके चलेंगे, तभी हम बाप समान कहलाएंगे। इसलिए आज बाप दादा हम बच्चों को देखकर हर्षित हो रहे हैं कि बच्चों का सम, मिलन समान और समान मिलन सम्मेलन को देख रहे हैं। तो ये अपने अंदर हम चेक करेंगे, मेरे संस्कार बाप समान कहाँ तक बने हैं। ओम शांति।